नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज जिस पुस्तक पर हम चर्चा कर रहे हैं वह Chaukhamba कृष्णदास अकादमी Varanasi द्वारा प्रकाशित श्री कृष्ण द्वैपायन महर्षि व्यास विरचित गरुड़ महापुराण है, मूल तथा भाषा अनुवाद सहित। पुस्तक के अनुवादक ज्योतिर्विद श्री राधिका रमण जी हैं, संपादक डॉक्टर महेश चंद्र जोशी जी हैं और भूमिका लेखक डॉक्टर श्री कृष्ण जुगनू हैं। इन्होंने अनेकानेक संस्कृत ग्रंथों का अनुवाद भी किया है और कई सारे लेख और पुस्तकें भी लिखी हैं। पीछे कुछ अन्य पुराणों की जानकारी दी गई है जो Chaukhamba Krishnadas academy, Chaukhamba Sanskrit series इत्यादि द्वारा प्रकाशित है। पुस्तक का मूल्य 1800 रुपये है मेरे पास जो प्रति है, और Chaukhamba की वेबसाइट से लेने पर 20% का डिस्काउंट मिलता है। अनुवादक ज्योतिर्विद राधिका रमन, मंत्रशास्त्री एडवोकेट, भूमिका लेखक डॉक्टर श्री कृष्ण जुगनू। कुल पृष्ठ इसमें ये आमुख है, फिर भूमिका है, विषय अनुक्रमणिका है, उसमें करीब 46 पृष्ठ हैं। उसके बाद 1012 पृष्ठों में मूल पुराण और हिंदी का अनुवाद है। भूमिका में पुराण के बारे में है, कुछ बैकग्राउंड है और फिर विषय जो कवर किए गए हैं पुराण पर उस पर काफ़ी विस्तृत विवेचना है। कुछ अंश मैं आपको पढ़ के सुना दूँ। यहाँ पुराण शब्द के ऊपर पुराण क्या होते हैं उसके ऊपर कुछ विवेचना है। ब्रह्मांड पुराण ने स्वीकारा है कि प्राचीन काल में जो हुआ है वह पुराण है। ऋग्वेद में पुराणे के अर्थ में ही पुराण शब्द लगभग चौदह प्रयोग में लाया गया है, किंतु परवर्ती काल में यह प्राचीन गाथा तथा कथानक के संदर्भ में रूढ़ होता चला गया है। तो यह पुराणों के ऊपर है। हरप्रसाद शास्त्री ने अपने एक वर्गीकरण में अग्नि और बृहद नारदीय पुराणों की तरह ही गरुड़ पुराण को प्रथम श्रेणी में रखते हुए सिद्ध किया है कि इनमें पौराणिक सामान्य विषयों के अतिरिक्त मानव समाज की समस्त उपयोगी विद्याएं, आध्यात्मिक एवं भौतिक अनुशासनों तथा व्याकरण, छंद, अलंकार, ज्योतिष, संगीत, आयुर्वेद आदि का सार अंश इन पुराणों में एकत्र कर दिया गया है। वर्तमानकालीन विश्वकोश के समान इन पुराणों का संग्रहात्मक वैशिष्ट्य है। डॉक्टर पांडुरंग वामन ने इसी कारण अग्नि नारदीय के साथ साथ गरुड़ पुराण को ज्ञानकोशीय पुराणों के रूप में स्वीकारा है। फिर यहाँ अठारहों पुराण की सूची दी गई है, विष्णु पुराण, नारद पुराण, पूर्वखंड, मत्स्य पुराण, अग्नि पुराण और भागवत पुराण के अनुसार, जिसमें सत्रहवें स्थान पर गरुड़ पुराण को रखा गया है। क्रम के निर्धारण के पीछे क्या धारणा रही होगी यह स्पष्ट नहीं है, किंतु यह प्रतीत होता है कि प्रथमतः प्रथमतः ब्रह्म से गणना करके ब्रह्मांड तक ले जाने के मूल में गरुड़ की अपनी सर्वलोक विहारी सत्ता हो सकती है, क्योंकि गरुड़ को अमृत के संचारी स्वीकारा गया है और वे सोलहवें मत्स्य के उपरांत नभचारी विकास के सूचक हों। नाम के ऊपर कुछ विवेचना है कि यह गरुड़ पुराण है या गारुड़ पुराण है। विष्णु पुराण के काल तक इसको गारुड़ पुराण के नाम से जाना जाता था। पुराणकार ने इसका नाम सविशेष गारुड़ के रूप में दिया है। इसी प्रकार पद्म पुराणकार ने भी गारुड़ नाम ही दिया है। इसी प्रकार कहीं कहीं ताक्षर्य अथवा वैनतेय पुराण नाम भी मिलता है। ताक्षर्य भी गरुड़ का ही पर्याय है।
आलोच्य पुराण स्वयं अपने को गरुड़ ही नाम देता है, किंतु प्रत्येक अध्याय की पुष्पिका में गारुड़ कहता है। ऐसे में दोनों नाम एक ही अर्थ के व्यवहृत प्रतीत होते हैं। गारुड़ नाम होने का यह अर्थ होता है कि गरुड़ के द्वारा प्रोक्त या कहा गया। हालांकि इसके प्रवक्ता भगवान विष्णु हैं और प्रश्नकर्ता गरुड़ हैं, जिनके प्रत्येक प्रश्न पर विष्णु ने उत्तर देकर इस पुराण के कलेवर में निरंतर अभिवृद्धि की है। गरुड़ पुराण खुद को जो है वो सात्विक कैटेगरी में डालता है। जैसे मत्स्य पुराण में पुराणों को सात्विक, राजसिक और तामसिक तीन भागों में, तीनों गुणों में विभाजित किया गया है, लेकिन गरुड़ पुराण उसको फर्दर और बाइफर्केट करता है, सत्व अधम, सात्विक मध्यम और सात्विक उत्तम। तो सत्व अधम में जो प्रथम कोटि है उस, उसमें मत्स्य और कूर्म पुराण है गरुड़ पुराण के अनुसार। द्वितीय कोटि में वायु और तृतीय में जो सात सात्विक उत्तम है उसमें विष्णु, भागवत और गरुड़ पुराण। अब श्लोकों की संख्या और स्वरूप, तो गरुड़ पुराण का जो स्वरूप है वो आज के समय में दो स्वरूपों में उपलब्ध है। एक स्वरूप जो अभी हम ये पुस्तक देख रहे हैं जो दो खंडों में उपलब्ध है। पुराण जो है इसमें दो खंडों में प्रस्तुत की गई है, पूर्व खंड और उत्तरार्ध। दोनों खंडों में मिलाकर कुल दो सौ चौंसठ अध्याय हैं, पूर्वार्ध में दो सौ उनतीस, उत्तरार्ध में पैंतीस। इसके विपरीत डॉक्टर कपाड़िया हैं एक, उन, उनका मानना है कि पुराण जो है वो तीन कांडों में है। आचार या कर्म कांड जिसमें दो सौ चालीस अध्याय हैं, प्रेत कांड जिसमें उनचास अध्याय हैं और ब्रह्म कांड जिसमें एक सौ उनतीस अध्याय हैं। हालांकि इतने सारे अध्यायों के साथ कहीं भी गरुड़ पुराण प्रकाश प्रकाशित नहीं है। तीन खंडों में अवश्य गरुड़ पुराण प्रकाशित है, लेकिन उस केस में ब्रह्मकांड के अंतर्गत केवल उनतीस अध्याय हैं, एक सौ उनतीस अध्याय नहीं। और इसमें डॉक्टर कपाड़िया का कहना है कि जो द्वितीय कांड है प्रेत कांड, वही केवल वास्तविक गरुड़ पुराण है। हालांकि इस मत से श्री कृष्ण डॉक्टर श्री कृष्ण जुगनू जो है वो सहमत नहीं है और उन्होंने अन्य विद्वानों का भी मत यहाँ पर दिया है और अपना भी मत दिया है। और डॉक्टर कपाड़िया का भी पूर्व में इस मत के पहले जो उन्होंने अपना व्यक्त किया था गरुड़ पुराण के ऊपर अपने विचार, उसको भी यहाँ दिया है। फिर आगे कहते हैं, निस्संदेह वर्तमान पाठ में दो ही खंड हैं, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। जो उत्तरार्ध है उसी को आप प्रेतकल्प या प्रेत कांड कह सकते हैं, और जो तीन खंडों में कांडों में उपलब्ध संस्करण है उसमें जो द्वितीय खंड है कांड है वो प्रेत कांड है। इस पुराण के श्लोकों की संख्या को लेकर पुराणों में भिन्न भिन्न मत हैं। कहीं पे अठारह हज़ार बताया गया है, कहीं पे उन्नीस हज़ार बताया गया है। तो अभी हम जो ये पुस्तक देख रहे हैं इसमें जैसा कहा पूर्व खंड और उत्तरार्ध है। इसके बाद हम गरुड़ पुराण की एक और पुस्तक देखेंगे जो तीन खंडों में है, जिसमें कि आपका आचार्य कर्म का कर्म कांड है, उसके बाद प्रेत कांड है यानी कि धर्म कांड है, और फिर ब्रह्म कांड है या ज्ञान कांड। पुराणों में कुछ विशिष्ट जनोपयोगी स्थल हैं जो विषय हैं, उनकी यहाँ बहुत विस्तार से चर्चा की गई है। अपने स्वरूप के अंतर्गत इस पुराण के पूर्वार्ध में अध्यायों में क्रमशः सर्ग, सूर्यादि देवताओं की पूजनोपासना की विधि, दीक्षा विधि, नवव्यूहों की अर्चना, विष्णु ध्यान, सूर्य पूजा, मृत्युंजय अर्चन, शिव अर्चन, गोपाल पूजन, विष्णु अर्चन, पंचतत्वार्चन, चक्रार्चन, देव पूजन, दुर्गा देवी अर्चन, माहेश्वरी पूजा के साथ साथ अन्य अनेक देवताओं की पूजा की विधि, यह विवरण अनेक पूर्व पर पुराणों के आधार पर द्रष्टव्य है। फिर यहाँ नीचे जन उपयोगी विषय कई सारे हैं जिसमें कि वास्तु के ऊपर भी काफ़ी विवेचना है पुराण के अंतर्गत, तो यहाँ उसी के संदर्भ में चर्चा की गई है। विभिन्न पुराणों में और ग्रंथों में किस प्रकार से आया है और वो इस इन पुराण से कैसे कैसे जुड़े हुए हैं। उसके अलावा दान, धर्म, प्रायश्चित, विधि क्रिया, नरक, सर्वव्यूह आदि के उपरांत भूगोल, खगोल, ज्योतिष का विवरण पूरे छह अध्यायों में आया है। स्त्री पुरुष पुरुष लक्षण जो है सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार वो भी इस पुराण का अंश है। रत्न परीक्षा एक बहुत महत्वपूर्ण अंश है और जो तीन खंडों वाला भी हम गरुड़ पुराण इसके बाद देखेंगे उसमें यहाँ भी बताया गया है, उसमें भी बताया गया है। उसमें जो रत्न परीक्षा वाला खंड है उसको अगस्त संहिता कह रहे हैं। उसके पश्चात नीति सार का भी बहुत बहुत सारे अध्याय हैं नीति के ऊपर, जिसको कि बृहस्पति संहिता भी कहते हैं। और फिर आयुर्वेद के ऊपर भी बहुत सारे अध्याय हैं इसमें, जिसको कि धन्वंतरी संहिता भी कहते हैं। ये मैं दूसरा जो हम गरुड़ पुराण देखेंगे उनके अनुसार बता रहा हूँ, वो जो खंड हैं वो इसमें भी उपलब्ध हैं पूर्वार्ध में। वहाँ पे इनको इन तीन संहिताओं के रूप में भी दिखलाया गया है। यहाँ ये कहते हैं कि जो नीति सार है उसमें पराशर स्मृति का सार भी पुराणकार ने उद्धृत किया है। आ, मर्यादा और आचरणों का विवरण है, राजधर्म का विवरण है। आ, फिर जो आयुर्वेद संबंधित जो अध्याय हैं उसके बारे में कह रहे हैं कि वाग्भटकृत आयुर्वेदिक अष्टांग हृदय ग्रंथ के सात अध्याय इस पुराण में एक सौ बावन से लेकर के एक सौ उनसठवें अध्याय तक समानतः मिलते जुलते हैं। इस कहना ना होगा कि इस पुराण में पचास अध्यायों में आयुर्वेद का विवरण है, जो पूर्वकालीन पुराणों की अपेक्षा सर्वाधिक है और किसी पुराण को आयुर्वेदिक महत्व के ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित करने की दृष्टि से पर्याप्त है। फिर व्याकरण के ऊपर भी कुछ इसमें अध्याय हैं। संस्कृत पठन पाठन का महत्व को स्वीकारता है और व्याकरण शास्त्र को प्रस्तुत करता है। ये सब पूर्वार्ध से संबंधित विषय थे। अब उत्तरार्ध जो है, पूर्वा गीता सार के अंत में पुराणकार की स्वीकारोक्ति है कि यह पुराण यहीं पर समाप्त हो जाता है, तो इसीलिए मानते हैं कि जो पूर्वार्ध है वही मेन गरुड़ पुराण है। उसके बाद उत्तरार्ध बाद में जोड़ा गया है और जब जो जहाँ पे तीन खंड में आपको गरुड़ पुराण उपलब्ध है वहाँ पे भी जो प्रथम खंड है आचार खंड वही मूल गरुड़ पुराण है। उसके बाद जो प्रेत खंड अथवा धर्म खंड है वो बाद में जोड़ा गया और जो ब्रह्म खंड है या ज्ञान खंड है उसको और भी बाद में जोड़ा गया। इस खंड में मनुष्य जीवन के कर्मों के अनुसार परलोक में होने वाली गतियों का विवरण है, जो गरुड़ के प्रश्न पर श्री कृष्ण द्वारा कहा गया है। इसके संपादक के ध्यान में विष्णु पुराण का यह श्लोक भी रहा है। विष्णु पुराण से फिर एक श्लोक दिया गया है।
शिव पुराण में भी यह किंचित भेद के साथ आया और ब्रह्म पुराण में यह पाठ है, ब्रह्म पुराण इत्यादि में भी श्लोक आया। उत्तरार्ध में प्रेत मुक्ति, मनुष्यत्व, जाति भेद, धर्म देश, धर्म सखा, अप्रेतत्व कर्म, वृषोत्सर्ग, दान, पिंड पातन, दान व धर्मोचित कार्य के बाद यमलोक का वर्णन है। यमलोक का भी काफ़ी विस्तार से वर्णन है। अंत में आनंद रामायण में सर्वे भंतु सुखिनः सर्वे संतु निरामयः श्लोक की तरह यह कामना की गई है। सर्वेषां मंगलम भूयात् सर्वे संतु निरामयः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुखा दुख भाग भवेत्। इसके अनेक अध्यायों के विषय वस्तु की तुलना शिव पुराण, भविष्य पुराण और स्मृतियों के विवरण से की, विवरण से की जा सकती है। इस खंड का इतना महत्व रहा है कि इसका जर्मन भाषा में भी अनुवाद हुआ है। पुराणोक्त नरक संबंधी त्रासदियों का मृत्यु कारण कंबोडिया के मंदिरों में देखने को मिलता है। मृत्यु मृत्यु मृत्युआंकन कंबोडिया के मूर्तियांकन सॉरी मूर्तियांकन कंबोडिया के मंदिरों में भी देखने को मिलता है। फिर यह पुराण विश्वकोशात्मक है, ये पहले भी लिखा गया था। यहाँ से भूमिका प्रारंभ हो रही है। दो भूमिका लेखक ने जो है वो प्रथम तो भूमिका में मुख्यतः दो भाग हैं। प्रथम भाग जो है बहुत सारे ग्रंथों से, रामायण से, महाभारत से, विभिन्न पुराणों से कि मृत्यु जो है वो निश्चित है और होनी ही है, उसके ऊपर जो विभिन्न बताया गया है। और यह जो जीवन है ये अमरता जैसी कोई चीज़ नहीं है, मृत्यु जो है वो निश्चित है, इस पर विवेचना की गई है। और उसके बाद मृत्यु के पश्चात क्या होता है उसके ऊपर विवेचन किया गया है। तो ये भी बहुत सारे ग्रंथों से आप देख सकते हैं, विष्णु धर्मोत्तर, स्कंद पुराण, अग्नि पुराण, विष्णु धर्मोत्तर, पद्म पुराण, याज्ञवल्क्य स्मृति, उद्योग पर्व, महाभारत से, गरुड़ पुराण से ही, मनुस्मृति, गीता, विभिन्न ग्रंथों से ये लिया गया है, काफ़ी विस्तार से है। डॉक्टर महेश चंद्र जोशी द्वारा यह भूमिका लिखी गई है। उसके बाद विषय सूची है। विषय वस्तु हम बहुत अभी विस्तार से भूमिका में देख चुके हैं, तो विषय सूची मैं फिर से नहीं पढ़ रहा हूँ, अभी पुराण के अंदर ही हम विभिन्न जगहों पे देख लेंगे तो उससे थोड़ा और आइडिया मिल जाएगा। यहाँ से आपको पूर्व खंड जो है वो प्रारंभ हो रहा है। विभिन्न देवता देवताओं की पूजा पद्धति, ध्यान वर्णन इत्यादि, पूजा वर्णन, पूजा वर्णन, महात्म्य वर्णन, स्तोत्र हैं, स्तुतियाँ भी, स्तोत्र स्तुतियाँ भी बहुत सारी हैं इसमें। गया गया महात्म्य वर्णन, फिर आपकी जो रत्न परीक्षा वाली जो अध्याय आते हैं वो यहाँ रत्न रत्न परीक्षा वर्णन यहाँ से प्रारंभ होता है। फिर विभिन्न रत्नों की मुक्ता रत्न, पद्मराग, मरकतमणि, इंद्रनील, वैदुर्यमणि, पुष्पराग, कर्कतेन, भीष्मक, पुलक, इंद्रगोप, रुधिराख्य, रत्न परीक्षा, विद्रुमणि परीक्षा। फिर गया महात्म्य आता है रुचि पितृगण संवाद, रुचि द्वारा पितृगण का स्तोत्र कथन। यह स्तोत्र विभिन्न पुराणों में है। गीता प्रेस की धर्मशास्त्र अंक हमने देखी थी, शायद उसके भी अंत में ये था, या किसी ना किसी कल्याण के विशेषांक के अंत में या किसी पुस्तक में ये था ये स्तोत्र।
फिर यहाँ से जो नीति संबंधित अध्याय हैं वो ये वाले अध्याय हैं, ये भी काफ़ी विस्तार से हैं। पृष्ठ संख्या तीन सौ उनसठ से प्रारंभ हो रहे हो रहे हैं और चार सौ छः पे समाप्त हो रहे हैं। फिर विभिन्न व्रतों का वर्णन है, वंश वर्णन है, सीता महात्म्य उसका संक्षेप में रामायण वर्णन है, फिर हरिवंश वर्णन, फिर संक्षेप में महाभारत वर्णन है। फिर यहाँ से जो आयुर्वेद संबंधित अध्याय हैं वो प्रारंभ हो रहे हैं, निदान वर्णन, यह भी हम आगे भी देखेंगे। और बहुत सारे अध्याय जो हैं, करीब पचास अध्याय जो हैं वो आयुर्वेद संबंधित ही हैं। फिर यहाँ व्याकरण संबंधित कुछ अध्याय हैं, वैश्वदेव प्रक्रिया, संक्षिप्त में श्राद्ध विधि, नित्य श्राद्ध। अंत में धर्मसार है, प्राश्चित युग धर्म है और विभिन्न स्तोत्र हैं, ब्रह्म विज्ञान, आत्मज्ञान, गीतासार वर्णन है, ये सब भी एक एक अध्याय में है। फिर उत्तरखंड प्रारंभ हो रहा है जिसमें पापियों के इहलोक और परलोक के दुखों का वर्णन, यम मार्ग का निरूपण, यम यातना का निरूपण, नरक प्रद, प्रद पाप निरूपण, पाप चिन्ह निरूपण, बभ्रुवाहन बभ्रुवाहन प्रेत संस्कार आदि वर्णन, आतुरदान निरूपण, सपिंडीकरण, एक दशा, दशगात्र विधि, धर्मराजनगर, मोक्ष धर्म निरूप निरूपणात्मक। फिर परिशिष्ट में गरुड़ गरुड़ पुराण के श्रवण का फल, सारोद्धार कर्तुरात्म निवेदनम, शब्दानुक्रमणिका दी गई है, ग्रंथानुक्रमणिका दी गई है। और गरुड़ पुराण का तृतीयांश जो है ब्रह्मकांड, उस पर एक विमर्श दिया गया है। जैसा अभी हमने देखा था कि दो रूपों में आपको गरुड़ पुराण उपलब्ध मिलेगा, यहाँ पर दो खंडों में दिया गया है गरुड़ पुराण, जिसमें मूल और हिंदी में अनुवाद है, और कहीं कहीं आपको तृतीय खंड में मिलेगा। तो अभी अगले वीडियो में हम एक ऐसी पुस्तक भी देखेंगे जिसमें गरुड़ पुराण जो है इस प्रकार से तीन खंडों में प्रस्तुत किया गया है, और तुलना भी कर लेंगे उस वीडियो में इन दोनों के बीच में। तो जो तृतीय खंड है ब्रह्मकांड, उसके ऊपर एक विमर्श दिया गया है, हिंदी में ही है और दस बारह पृष्ठों में एक तरह से समस्त सार दे दिया गया है कि ब्रह्मकांड में क्या क्या विषय आते हैं, और बिल्कुल अध्याय अनुसार कि इस अध्याय में ये है, इस अध्याय में ये है, उस प्रकार से दिया गया है। और क्यों फिर थोड़ा सा बैकग्राउंड भी दिया गया है, भूमिका भी दी गई है कि क्यों ब्रह्मकांड जो है वो गरुड़ पुराण का हिस्सा नहीं माना जाता है और किस किस रूप में अभी उपलब्ध है। तो ये पूर्व खंड यहाँ से प्रारंभ हो रहा है। प्रथम अध्याय, जो विषय सूची में हेडिंग दी हुई है वो हेडिंग यहाँ दी हुई है बड़े फॉन्ट में। फिर ये बोल्ड फॉन्ट में संस्कृत का मूल श्लोक है और नीचे हिंदी में अनुवाद है। फॉन्ट साइज़ अच्छा है, स्पेसिंग भी बहुत अच्छी है, प्रिंट भी बहुत साफ है, पृष्ठ की क्वालिटी भी ठीक है, कहीं भी मुझे प्रिंट वगैरह का कोई इशू नहीं दिखा। पढ़ने में बहुत सुगम है, अनुवाद भी आसान है, ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है अनुवाद। फिर यहाँ से द्वितीय अध्याय प्रारंभ हो रहा है, इसी प्रकार से है। अब कुछ स्थान देख लें।
हाँ, अनुवाद में एक चीज़ है, अब जैसे कहीं कहीं मंत्र लिखे हुए हैं, यहाँ आप देख सकते हैं एक मंत्र लिखा हुआ है तो उसका अनुवाद नहीं किया गया है। यहाँ लिख दिया गया है, यहाँ श्लोकांकित छः में सभी मंत्र हैं, छठा जो श्लोक है ये सभी मंत्र हैं, उनका अनुवाद संभव नहीं है, अतएव यथावत मूल में लिखे अनुसार ही उनका प्रयोग करें। यानी कि आप मूल से पढ़ लें, उनके अनुवाद नहीं किया गया है। और ऐसा कई जगहों पे है जहाँ पे मंत्रों का अनुवाद नहीं किया गया है और ये लिख दिया गया कि आपको मंत्र अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मूल से ही पढ़ लें। यहाँ एक विष्णु पंजर स्तोत्र आ रहा है, फिर योग का वर्णन है, विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र है, यहाँ से प्रारंभ हो रहा है, श्री हरि कहते हैं इसे। और किसी भी नाम की ऐसी कोई व्याख्या संक्षेप में भी नहीं की गई है, केवल नाम का हिंदी में अनुवाद दिया गया है। तो सहस्त्रनाम है तो एक हज़ार नाम है तो, और नामों की संख्या भी अलग से काउंट करके नहीं दी गई है। जैसे गीता प्रेस के हम संस्करणों में देखते हैं कि आपको जब आप सहस्त्र नाम के अंत में पहुंचते हैं तो पता चल जाता है कि एक हज़ार नाम है या एक हज़ार आठ नाम है, इसमें वैसा नहीं है, लेकिन हर नाम का हिंदी में अनुवाद दिया गया है। कहीं कहीं स्पष्टीकरण भी दिया गया है जहाँ पाठ में किसी प्रकार की आ, लग रहा है कि जो पांडुलिपि है उसमें कुछ शायद रह गया है या कुछ मिसिंग है, तो यहाँ यहाँ भी ऐसे ही एक टिप्पणी है। ये आपको पूर्वार्ध ही चल रहा है। पंचवक्त्र पूजन विधि है। यह पंचवक्त्र पूजन विधि का उल्लेख है, परंतु श्लोक तीन तथा चार के बीच की एक दो पंक्तियां लुप्त लुप्त लग रही हैं, क्योंकि अघोर मुख के मूल में उल्लेखनीय ही नहीं है। मंत्र के भी पांचों मुखों का षड दीर्घ नियम से ही ठीक नहीं लग रहा है। हाँ का प्रयोग सद्योजात वामदेव दोनों हेतु है, जबकि तत्पुरुष हेतु ह्रीं हराम का कहा गया है, अतः विद्वान विचार करें। तो इस प्रकार से एक टिप्पणी दे दी गई है। जो पूर्वार्ध वाला हिस्सा है उसमें बहुत ज़्यादा फुटनोट्स वगैरह नहीं है। यहाँ यहाँ आप देखिए, अगर इसके पहले का मैं अध्याय आपको दिखाऊं तो जो पुष्पिका होती है अंत में, यहाँ देखिए लिखा हुआ है इति गरुड़ महापुराणे गायत्री महात्म्यम नाम सप्तविंशो अध्याय। तो गरुड़ महापुराण के गायत्री महात्म्य नाम सप्तविंशो अध्याय समाप्त हुआ। तो हर जगह एक तो अध्याय का नाम नहीं दिया हुआ है, कहीं कहीं लिखा हुआ है इति गरुड़ महापुराणे जो अध्याय की संख्या है समाप्त हुआ। लेकिन यहाँ पर आचार खंड आ रहा है। तो नॉर्मली जो पूर्व खंड है, जहाँ तीन खंडों में जब गरुड़ पुराण उपलब्ध होता है, वहाँ पे प्रथम खंड का नाम आचार खंड भी कहते हैं। तो यहाँ इस संस्करण में कुछ अध्यायों में यहाँ पर आचार खंड आ रहा है पुष्पिका में। यहाँ पर फिर वास्तु और नक्षत्र संबंधित ही चर्चा है और कुछ फल वगैरह निकालने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला भी दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, जितना गुणफल बचे उसको सत्ताईस से भाग दें, इसके शेषांक को वास्तु नक्षत्र राशि कहते हैं। इस भाग शेष वास्तु नक्षत्र राशि को से आठ को घटाएं, इस शेषांक को व्यय कहते हैं। तो बिल्कुल विस्तार से ये चीज़ समझाया गया है, उसके पीछे का जो गणित है। पृष्ठ संख्या दो सौ आठ में है, पूर्व पूर्वार्ध ही है। सामुद्रिक के अनुसार यहाँ पर सामुद्रिक शास्त्र का वर्णन यहाँ से प्रारंभ हो रहा है, स्त्री पुरुष लक्षण।
इस जगह से रत्न परीक्षा प्रारंभ हो रही है पृष्ठ संख्या 230 से। आ, ये भी हमने विषय सूची में भी देख ही लिया। आ, रुचि द्वारा पितृगण का स्तोत्र कथन, उसका मूल संस्कृत और हिंदी अनुवाद दोनों ही यहाँ पर उपलब्ध हैं। ग्रह शांति संबंधित ये अध्याय है, तो इसमें भी विस्तार से बताया गया है कि किस प्रकार से ग्रह शांति के लिए पूजा इत्यादि होम करें। यहाँ पे पंचगव्य है, कई जगह पंचगव्य की यहाँ पर रेसिपी भी बताई गई है, सिर्फ ये नहीं कि कितना क्या क्या मिलाना है, गोदुग्ध, गोदधि, घृत, गोमूत्र और गोबर, बट क्वांटिटी भी बताई गई है। उसके पश्चात यहाँ विभिन्न व्रतों का अति संक्षेप में वर्णन है। कृत संतापन व्रत, महासंतापन व्रत, पर्णकृच्छ व्रत, तप्त कृच्छ व्रत, पाद कृच्छ व्रत, प्रजापत्य, कृच्छ अतिकृच्छ व्रत, अतिकृच्छ, सौम्य कृच्छ, तुला पुरुष इत्यादि। यहाँ से नीति सार प्रारंभ हो रहा है, नीति संबंधित, जिसको बृहस्पति संहिता भी कह रहे हैं। ये जो मैं संहिताओं का नाम ले रहा हूँ ये इस पुस्तक में नहीं है उतने स्पष्ट रूप से। जो दूसरा हम संस्करण देखेंगे उसमें जो अनुवादक महोदय हैं उन्होंने इन अंशों को इस रूप में आइडेंटिफाई किया है। तो चूँकि मैंने दोनों ही पढ़ी हैं तो थोड़ा सा ओवरलैप हो जा रहा है, उसके लिए क्षमा करें। वहाँ पे बृहस्पति संहिता इसको विषय सूची में ही अलग से एक सब हेडिंग देके और वो कह दिया गया है। सीता महात्म्य यहाँ आया है, एक अध्याय में है, और उसके बाद रामायण का वर्णन है, संक्षेप में ही है, बहुत विस्तार से नहीं है। देखिए पृष्ठ संख्या चार सौ अड़सठ पे ये समाप्त हुआ है, फिर ये प्रारंभ हुआ और चार सौ चौहत्तर से फिर हरिवंश वर्णन आ गया, जिसके बाद महाभारत वर्णन का अध्याय है। उसके पश्चात यहाँ चार सौ अस्सी से सर्वरोग निदान वर्णन है। जो निदान का खंड है उसमें केवल एक तरह से रोगों के बारे में बताया गया है, उनके सिम्टम्स बताए गए हैं और उसमें क्या होता है ये बताया गया है, इलाज नहीं बताया गया है, जितने निदान वाले अध्याय हैं। और ये थोड़े से टेक्निकल हैं, मतलब जो आयुर्वेद के ज्ञाता हैं या जिनको हिंदी की अधिक जानकारी है या हो सकता है हिंदी मीडियम में अगर उन्होंने पढ़ाई करी हो, तो जो बीमारियों के नाम जिस तरह से दिए गए हैं, हालांकि वो कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है, बारह पंद्रह ही नाम है, वो गूगल पे भी आपको आसानी से मिल सकते हैं। अगर आपको पता हो तो समझना आसान होगा, नहीं पता हो तो थोड़ा सा रिलेट करना मुश्किल होगा आ, कि किस बीमारी के बारे में बात हो रही है, क्योंकि ऐसा फुटनोट में भी कुछ आ, ऐसा विशेष समझाया नहीं गया है, केवल मूल संस्कृत का हिंदी में अनुवाद किया गया है। तो वो है। ये पढ़ के मुझे ऐसा लगा, पहले मुझे लगता था कि कुष्ठ रोग जो है वो किसी विशेष प्रकार का, किसी एक रोग को कुष्ठ रोग कहते हैं, मगर ये पढ़ के ऐसा लगा कि शायद हर प्रकार के स्किन रिलेटेड जो डिसऑर्डर होता है या स्किन डिजीज़ बोल सकते हैं, वो सब कुष्ठ रोग के अंतर्गत ही आते हैं। और बहुत विभिन्न प्रकार के कुष्ठ रोग आदि बहुत सारे, बहुत विस्तार से ही आयुर्वेद का जो खंड है बहुत विस्तार से उसका, उस पर चर्चा की गई है। तो अगर ये गलत है तो कृपया कमेंट सेक्शन में अगर किन्हीं को भी जानकारी हो इस बारे में तो बताएं।
फिर वैद्यक शास्त्र में सूत स्थान वर्णन, यहाँ से फिर कुछ औषधियों के बारे में और आ, किस कारण से ये बीमारी हो रही है उसके बारे में फिर चर्चा हो आ, वाले अध्याय प्रारंभ हो रहे हैं। अभी भी आयुर्वेद वाला ही खंड चल रहा है। इसी में जब हम आगे बढ़ते जाते हैं काफ़ी विस्तार से फिर औषधियों के भी विभिन्न नामों का भी है, तो थोड़ा बहुत इसमें कुछ कुछ श्लोकों में आपको वशीकरण और उच्चाटन इत्यादि संबंधित भी श्लोक आ जाते हैं। लेकिन फिर मुख्यतः जो श्लोक हैं वो उपचार से संबंधित फिर धीरे धीरे विभिन्न प्रकार की जो दवाइयाँ हैं वो कैसे बनती हैं, उनके क्या अलग अलग नाम हैं, उसके ऊपर आ जाते हैं। एक बंग भाषा का संस्करण है, हालांकि भूमिका में बहुत विस्तार से नहीं बताया गया है कि कौन सी पांडुलिपियों, उतना स्पष्ट ऐसा पहचानना मुश्किल है, लेकिन यहाँ अंदर में दो चार जगह दिया हुआ है कि बंग भाषा के संस्करण में यहाँ एक श्लोक अतिरिक्त है जिसे ब्रैकेट में अनुवाद किया गया है। तो ये जो अतिरिक्त श्लोक है वो नीचे मूल श्लोक दे दिया गया है और उसका अनुवाद यहाँ पहले ही यहाँ पर ब्रैकेट के अंतर्गत दे दिया गया है। तो ये जो ब्रैकेट के अंदर का अनुवाद है वो यहाँ पर नहीं है, वो श्लोक यहाँ पे है, बंग भाषा में एक एक्स्ट्रा श्लोक था वो यहाँ दे दिया गया है। यहाँ पर एक वैष्णव कवच है उसका वर्णन है, ये भी रोग निदान संबंध में ही आगे है। फिर गाड़ूड़ी विद्या वर्णन के अंतर्गत नित्य क्लिन्ना ज्वालामुखी विद्या वर्णन, औषधियों के विभिन्न नाम का वर्णन, तो एक ही औषध औषधि के जो विभिन्न तीन चार अलग नामों से अलग अलग शायद जगहों पे जो जानी जाती होंगी उस हिसाब से जैसे चार चार पाँच पाँच नाम एक ही औषधि के दे दिए गए हैं कि इसका भी अर्थ यही है, उसका भी अर्थ यही है। ये व्याकरण संबंधित है, दो ही अध्याय हैं इसमें, दो या कितने हैं, दो से अधिक भी हो सकते हैं, मगर बहुत ज़्यादा अध्याय नहीं है, दो चार ही अध्याय हैं। यहाँ बहुत एक विस्तृत फुटनोट दिया गया है जिसमें बताया गया है कि जो व्याकरण इसमें दिया गया है वह ऐन्द्रिय व्याकरण है और ये शायद जैसा मेरी समझ में आया पाणिनि व्याकरण से पहले का व्याकरण है। यहाँ से कुछ हमें इसका आइडिया मिल जाता है। व्याकरण को लेकर कथा सरित सागर का मत है कि क्या कि कात्यायन का ही ऐन्द्रिय व्याकरण था, इसको पाणिनि ने अनुपयोगी किया, यानी कि पाणिनि ने ऐन्द्रिय व्याकरण का एक तरह से जैसे कह सकते हैं खंडन किया या उसको अनुपयोगी करके पाणिनीय व्याकरण की स्थापना की। रोचक कथा है कि आचार्य वर्ष के शिष्य मंडली में दो प्रमुख थे, कात्यायन और पाणिनि। और फिर आगे की कथा बताई गई है और व्याकरण से संबंधित है। यह भी काफ़ी टेक्निकल अध्याय है, जो व्याकरण जानते होंगे उनके लिए समझना थोड़ा वो ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे और ज़्यादा इस चीज़ को समझ पाएंगे। उक्त समस्त टिप्पणियाँ और इस अध्याय के सो का सोदाहरण अनुवाद का श्रेय Chaukhamba परिवार के सुहृद डॉक्टर श्री कृष्ण जुगनू को है। तो ये जो अध्याय हैं और इसमें जो उदाहरण दिए गए हैं वो डॉक्टर श्री कृष्ण जुगनू द्वारा ये व्याकरण के अध्यायों का दिया गया है।
गरुड़ पुराण जो है उसमें कथाएं हैं, आख्यान हैं, ये सब ज़्यादा नहीं है, ये बिल्कुल ऐसा है लेकिन ऐसे ऊपर ऊपर से ही है और बहुत ही फोकस्ड एकदम टॉपिक पे, जैसे ज्योतिष है या फिर नीति है या फिर रत्न परीक्षा है या नक्षत्र शास्त्र है या फिर आपको आयुर्वेद है, तो बहुत ही फोकस्ड है उस रूप से। और स्तुतियाँ हैं, स्तोत्र हैं, पूजा विधि है, वास्तुशास्त्र है, तो बहुत टेक्निकल टॉपिक्स जो हैं वो गरुड़ पुराण में कवर्ड है। अब यहाँ पर भी देखिए क्लैरिफिकेशन दिया गया है, यह कर्म कांड है, पुरोहित ब्राह्मण से समझ कर कराएं, जो ऊपर जिस चीज़ की यहाँ पर विधि लिखी हुई है, तर्पण विधि वर्णन है यहाँ पर, तो ये कहा गया है कि कर्म कांड है और समझ कर ही इसको कराएं, ऐसा नहीं कि पढ़ के और फिर खुद से आप कुछ करने लगे। ये अब पूर्वार्ध के अंत में हम के अंत की तरफ पहुँच रहे हैं, तो इधर कुछ आप कह सकते हैं दर्शन से संबंधित या ज्ञान खंड से संबंधित अध्याय हैं। तो धर्मसार है इसमें, ब्रह्म ज्ञान से संबंधित एक अध्याय है और गीतासार से भी संबंधित एक अध्याय है। गीतासार वाले अध्याय से ही ये युग धर्म वर्णन है। युग धर्म अंदर वर्णन के अंतर्गत ही पुराण निर्माणाधिकरण से संबंधित कुछ श्लोक हैं कि कितने पुराण थे, फिर किन्होंने सूत को अठारह महापुराण पढ़ाया, अठारह महापुराण कौन कौन से हैं, उपपुराण कौन कौन से हैं, उसके ऊपर यहाँ थोड़ा सा टिप्पणी है। कुलामृत वर्णन, मृत्यु मृत्यु अष्टक स्तोत्र वर्णन, अच्युत स्तोत्र वर्णन, तो इधर बहुत सारे स्तोत्र भी आ रहे हैं। यहाँ पे गीता सार है, एक ही अध्याय है, आत्मज्ञान वर्णन का एक अध्याय है, फिर गीता सार वर्णन है और पूर्व खंड यहाँ पे समाप्त हो रहा है। श्री हरि ने कहा, मैंने तुमसे गरुड़ पुराण सविधि कहा, इसे जो पढ़ता सुनता है वो मोक्ष, उसे मोक्ष मिलता है। तो इसी के आधार पे माना जाता है कि यहाँ पे पुराण जो है वो समाप्त हो जा रहा है, उसके बाद के जो खंड है वो बाद में जोड़े गए हैं। अब उत्तरखंड जो है वही प्रेतकल्प नाम से भी आप जान सकते हैं, इसका प्राकथन एक अलग से दिया गया है। उत्तरखंड में बहुत सारे पाठ संशोधन किए गए हैं, उसके वजह से इसमें फुट नोट्स भी बहुत अधिक हैं। कई जगहों पर जो मूल श्लोक हैं वो प्रस्तुत नहीं किए गए हैं, वो तो हैं ही, हर जगह फुट नोट में बता दिया गया है, नहीं तो मुझे तो पता चलने का कोई चांस नहीं था कि हैं या श्लोक या नहीं है। और यही नहीं किया गया है, कई जगहों पे दूसरे ग्रंथों से श्लोक उद्धृत करके भी डाले गए हैं जो उसी टॉपिक से रिलेटेड या उसी संदर्भ में है। तो अब इसमें पढ़ते समय मैं थोड़ा कंफ्यूज था, आप भी अपनी राय दें कमेंट सेक्शन में। अब इसका कारण क्या है पहले मैं प्राकथन पढ़ के आपको सुना देता हूँ। गरुड़ पुराण सारोद्धार के इस संस्करण में यथासंभव अनेक स्थलों में पाठ संशोधन पूर्वक प्रस्तुत किया गया है। तो ये गरुड़ पुराण सारोद्धार नाम से भी, गरुड़ पुराण सारोद्धार जो है वो तो विभिन्न प्रकाशन जो है अलग से भी प्रकाशित करते हैं। तो गरुड़ पुराण सारोद्धार के इस संस्करण को यथासंभव अनेक स्थलों पर पाठ संशोधन पूर्वक प्रस्तुत किया गया है। पाठ निर्धारण के समय समस्त उपलब्ध प्रमाणों की दृष्टि में रखा गया और शास्त्रीय आधार आधार पर तथा अर्थगत औचित्य को ध्यान में रखकर ही पाठ निर्धारित किया गया है। कहीं कहीं सर्वथा नवीन पाठ का संयोजन भी करना पड़ा है, जिसके उदाहरण फिर वो अध्याय बताए गए हैं। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में असंगत पाठ के स्थान पर यथोचित पाठ की संरचना अध्याय दो पचास आदि में, अध्याय दस में सती प्रथा के बाईस श्लोकों सम्मिलित नहीं है। पूर्ववर्ती संस्करणों में अध्याय तेरह के अशौच निवृत्ति विषयक श्लोक आठ एवं नौ भी इस संस्करण में नहीं है। उनको माधवाचार्य और विज्ञानेश्वर जैसे विद्वान भी अस्वीकार कह चुके हैं। कतिपय अध्यायों में प्रसंगानुकूल नए श्लोक भी पुराणों तथा धर्मशास्त्रों से संयोजित है। अतः प्रस्तुत संस्करण अपने मूल पाठ तथा मौलिक व्याख्या ही दोनों विशेषताओं के कारण परम उपादेय और विद्वत जन ग्राह्य होगा। तो अब ये वैसे तो ये ठीक है, अच्छा है। मैंने जो दूसरा संस्करण पढ़ा है जिसमें तीन खंड हैं और उसमें उस तरह का ऐसा कुछ नहीं किया गया, वो पढ़ के मुझे ऐसा ही लगा कि इसमें ऐसा कुछ मिसिंग नहीं है, आप कुछ ऐसा मिस आउट नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये जब मैं पहली पढ़ रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि ये कोई निबंध ग्रंथ तो है नहीं। जब हम बहुत सारे दूसरे ग्रंथों से जब हम करके और ऐसे निर्णय सिंधु या धर्म सिंधु जैसे निबंध ग्रंथ होते हैं कि कई शास्त्रों का मत लेके आपको जो एक एक्सेप्टेड जो मत होता है कर्म कांड के संदर्भ में, वो आप वहाँ पर लिखते हैं। तो निबंध ग्रंथ है नहीं। और फिर प्रासंगिक है या अप्रासंगिक है, अब जैसे निर्णय सिंधु ग्रंथ हमने देखा था Chaukhamba विद्या भवन द्वारा प्रकाशित, तो उसमें भी सती प्रथा से रिलेटेड कुछ श्लोक थे कुछ अध्यायों में, तो वहाँ उन, वो उन श्लोक को रखा गया था, उनका अनुवाद भी दिया गया था, लेकिन फुट नोट में बहुत ही क्लियर विस्तार से डिस्क्लेमर और ऐसे एक कॉशन, चेतावनी जो भी आप कहना चाहें वो दे दिया गया था स्पष्ट रूप से कि भाई ऐसा है, ये बिल्कुल अप्रासंगिक है, अभी ये इलीगल है और वगैरह वगैरह, और ये एकेडमिक इंटरेस्ट की वजह से यहाँ पे इसको रहने दिया गया है। तो आपको क्या लगता है कि अप्रोच वो सही था या अप्रोच ये ठीक है? कहने को ये भी ठीक है, इसमें आप कुछ मिस आउट नहीं कर रहे हैं। वो सती प्रथा के ऊपर जो बाईस श्लोक हैं अगर वो आप नहीं पढ़ते हैं तो ऐसा कोई एक्स्ट्रा जानकारी नहीं है जो आप आ, उससे पा जाते जो अभी उपयोगी होती किसी भी तरह से, तो वो उपयोगी तो नहीं है, लेकिन एकेडमिक इंटरेस्ट से ही, क्योंकि ये थोड़ा सा एक स्लिपरी स्लोप भी हो सकता है कि अभी हम पुराण में ऐसा कह रहे हैं कि ये अप्रासंगिक है तो हमने ये हटा दिया और दूसरे धर्म ग्रंथ में जो उपयोगी लगा वो हमने यहाँ डाल दिया, तो कल को कोई किसी दूसरे और ग्रंथ में भी कह सकता है कि आप ये हटा दीजिए और अभी ये प्रासंगिक है तो इस ग्रंथ से ये लेकर यहाँ पर डाल दीजिए। तो आप कमेंट करके बताइए कि आपके हिसाब से ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जहाँ तक अध्ययन का सवाल है उस हिसाब से इस संस्करण में ऐसा कुछ मिसिंग नहीं है, कुछ भी आप मिस आउट नहीं करेंगे अगर आप गरुड़ पुराण का ये वाला संस्करण पढ़ते हैं तो भी। और जहाँ तक सवाल है उन श्लोकों का, तो वो तो आसानी से आ, मार्केट में उपलब्ध है। गरुड़ पुराण सारोद्धार नाम से गीता प्रेस की भी पुस्तक आती है, अनेकानेक प्रकाशनों की आती है, प्रेत खंड की जो पुस्तक आती है प्रेतकल्प की, तो वहाँ से भी आप वो देख सकते हैं। तो यहाँ से उत्तराखंड प्रारंभ हो रहा है।
देखिए यहाँ पे इस प्रकार गरुड़ पुराण सारोद्धार, तो यहाँ भी सारोद्धार का प्रयोग किया गया है। में पापियों के इहलोक और परलोक के दुखों के वर्णन वाला प्रथम अध्याय पूर्ण हुआ। इति श्री गरुड़ पुराणे सारोद्धारे, तो यही है गरुड़ पुराण सारोद्धार जो है। और एक श्लोक भी दिया गया है, उसमें लिखा गया है प्रत्येक अध्याय के अंत में पठनीय श्लोक। अब यहाँ देखिए कुछ यहाँ से पाठ भेद जो है प्रारंभ हो रहा है, फुटनोट्स इसमें ज़्यादा है। असिपत्र वन और तापन पाठ, गरुड़ महापुराण, धर्मकांड, प्रेतखंड। अच्छा, इसमें जो तुलना किया गया है वो केवल दूसरे अध्यायों से ही नहीं किया गया है। गरुड़ पुराण का ही जो तीन खंडों वाला संस्करण आता है उससे भी तुलना की गई है। यह दो खंडों वाला संस्करण है और जो तीन खंडों वाला संस्करण आता है उसमें जो धर्मकांड प्रेतखंड है उससे भी तुलना करके और वहाँ से भी पाठ संशोधन कुछ लिया गया है, खुद गरुड़ पुराण से ही जो दूसरा वर्जन आता है उससे। तो यहाँ पे वैसा ही एक एग्जाम्पल दिख रहा है और याज्ञवल्क्य स्मृति से भी तुलना की गई है। संपादित पाठ निर्णय सागर की प्रति का है, पाठांतर स्वश्रो, तो ये पाठांतर है, जो भी शुद्ध पाठ लगा, निर्णय सागर में कोई और पाठ आ रहा था तो वहाँ से लेकर यहाँ पे डाल दिया गया है। निर्णय सागर प्रेस की उसमें ने जो प्रकाशित किया था गरुड़ महापुराण, वहाँ से। यहाँ भी पाठ संशोधन किया गया है और उसके प्रमाण स्वरूप में ये श्लोक दिए गए हैं। संस्कार दीपक ग्रंथ से ये श्लोक लिया गया है। तो पाठ संशोधन तो तक तो ठीक है, जहाँ पे अर्थ सही नहीं आ रहा है या पांडुलिपि में कुछ त्रुटि है या कुछ मिटा हुआ है, कुछ स्पष्ट नहीं है, ऐसा तो हमने कई ग्रंथों में अभी तक देखा है। यहाँ भी पाठ संशोधन है, तो इसमें कुछ अधिक हैं ऐसे फुटनोट्स पाठ संशोधन की जहाँ आवश्यकता पड़ी है। अब यहाँ पर ये जानकारी दी गई है, संपूर्ण भारत में नाना नगरों से प्रकाशित गरुड़ पुराण सारोद्धार के संस्करण में सती प्रथा विषयक जो 22 श्लोक जोड़े गए हैं उनको इस संस्करण में स्थान नहीं दिया गया है। संपादक द्वारा संयोजित पाठ, तो ये जो पाठ है द्वितीय, संपादक द्वारा संयोजित पाठ, ये मूल पुराण में नहीं था, ये कहीं और से ला के दिया गया है या हो सकता है आ, उसका सोर्स भी नहीं दिया गया तो हो सकता है संपादक ने खुद ही इसको यहाँ पर डाला है। फिर यह बृहद स्मार बृहद पराशर स्मृति और याज्ञवल्क्य स्मृति की मिताक्षरा टीका से उद्धृत, ये जो तृतीय है ये इन स्मृतियों से लिया गया है, ये भी गरुड़ पुराण में नहीं है। तो मतलब यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा अपने तरफ से भी इसे हटाया ही नहीं गया है, जोड़ भी दिया गया है। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा था कि भाई ये कहाँ तक उचित है। पराशर माधव प्रायश्चित कांड से उद्धृत, मनुस्मृति तथा विष्णु स्मृति से उद्धृत, ये दूसरा श्लोक भी।
तो इस प्रकार से हैं, अन्य स्थानों पे भी इस खंड में है। हालांकि ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी मेंटेन की गई है कि कहाँ से क्या लिया गया है, तो वो ऐसा नहीं है कि सब कुछ एक दूसरे में मिल जाएगा। अब यहाँ जो गरुड़ पुराण का दूसरा संस्करण आता है वहाँ से उद्धृत करके डाला गया है और अनुवाद में भी इस तरह से लिखा गया है, गरुड़ महापुराण धर्मकांड प्रेत खंड में बतलाया गया है कि धर्म गरुड़ पुराण धर्मकांड प्रेत खंड से उद्धृत, मतलब दूसरा जो संस्करण है उससे लेके ये श्लोक यहाँ पे ऐड किया गया है। यहाँ भी देखिए संकलित है ये आ, कुछ श्लोक जो है, और दो श्लोकों को यहाँ पर सम्मिलित नहीं किया गया है, तो जिनको नहीं सम्मिलित किया गया उनकी भी यहाँ नीचे जानकारी दी गई है। यहाँ भी आ, अंदर ही यहाँ फुटनोट में नहीं दिया गया है, आ, कुछ और प्रमाण दिए गए हैं। ये गरुड़ पुराण के ही दूसरे वाले संस्करण से लेकर प्रमाण दिया गया है। पाठांतर है, कुछ पाठांतर की जानकारी है, तो पाठांतर तो ठीक है, पाठांतर तो हम वो तो चूँकि मैन्युस्क्रिप्ट्स में वेरिएशंस दिखते हैं तो वो नेचुरल है, पाठांतर आ ही जाते हैं इस तरह के ग्रंथों में। यहाँ एक श्लोक के बारे में लिखा गया है, 122वां श्लोक है। श्लोक पुराण का नहीं है अपितु पूर्व संकलनकर्ता द्वारा रचित है। आ, विभिन्न चक्रों का यहाँ पर एक चित्र से बताया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। पीछे भी एक टेबुलर फॉर्म में एक बहुत विस्तार से यहाँ एक जानकारी दी गई है। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि गरुड़ पुराण सारोद्धार सोलहवां अध्याय तीन से लेकर एक सौ एकवें श्लोक तक तथा गरुड़ महापुराण धर्मकांड प्रेतखंड, यानी कि जो दूसरा संस्करण आता है गरुड़ महापुराण का, जो कि हम अगले वीडियो में देखेंगे, के उनचालीसवें अध्याय के तीसरे से एक सौ ग्यारहवें श्लोक का विषय वस्तु प्रायः शब्दशः कुलार्णवन तंत्र के समान है। कुलार्णवन तंत्र का भी वो अध्याय और श्लोक संख्या बताया गया है। यहाँ फुटनोट में वेदांत संबंधित कुछ विशेष स्पष्टीकरण, टिप्पणी इत्यादि दी गई है। यहाँ भी उसी प्रकार से कुछ पाठ भेद इत्यादि हैं। हाँ, ये एक बहुत अच्छी चीज़ यहाँ लिखी गई है। <clears throat> ये हम सब के लिए बहुत ही यूज़फुल है। जो व्यक्ति वेद शास्त्रादि विद्याओं की प्रत्येक विद्या तथा तद विषयक ग्रंथ के बारे में यह मानता है कि इसमें भी ज्ञान की बातें हैं और यह भी जानने योग्य है, और इस प्रकार की विचारधारा बनाकर सभी कुछ सुनना या पढ़ना चाहता है, वह देवताओं के वर्ष गणना अनुसार हजार वर्षों की आयु प्राप्त करने पर भी शास्त्रों का पार नहीं पा सकता है। शास्त्र अनेकानेक हैं, आयु अत्यल्प है और जीवन पर्यंत करोड़ों विघ्न आते रहते हैं। अतः जैसे हंस जल में से दूध को निकाल लेता है, उसी प्रकार बुद्धिमान मनुष्य को शास्त्रों का सारांश अर्थात तत्व ज्ञान मात्र जान लेना चाहिए। तो शास्त्रों का सारांश या तत्व ज्ञान मात्र जान लेना चाहिए, यही आवश्यक है। सभी शास्त्र, यहाँ भी ज्ञान है वहाँ भी ज्ञान है, वो पढ़ने का प्रयास करने पे वो प्रयास कभी खत्म नहीं होगा।
तो ये बात हम सबके समझने के लिए है। <clears throat> पृष्ठ संख्या नौ सौ चौरानवे पे उत्तराखंड समाप्त हो जा रहा है। फिर श्री गरुड़ महापुराण के श्रवण का फल यहाँ पर दिया गया है। सारोद्धार कर्तुरात्म निवेदनम मूल संस्कृत में दिया गया है। पारिभाषिक शब्द के कुछ सारोद्धार में मूल पाठ अनुवाद एवं टिप्पणियों में प्रयुक्त कुछ पारिभाषिक शब्द यहाँ दिए गए हैं। उद्धृत जो ग्रंथ है उनकी जानकारी दी गई है। तृतीयांश जो है ब्रह्मकांड, जो दूसरा संस्करण आता है तीन खंडों में, उसमें जो तृतीय अंश है उसके ऊपर श्री कृष्ण जुगनू का ये एक लेख है, <clears throat> doctor Shri Krishna जुगनू का। इससे बस मैं एक आध लाइन आपको पढ़ के बता दूं, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। यद्यपि पुराण विशेषज्ञों ने प्रथम भाग को ही मूल स्वीकारा है, द्वितीय खंड को प्रक्षिप्त कहा है, तीसरा खंड कई लोगों को स्वीकार नहीं है, किंतु कुछ प्रतियों में तृतीय खंड भी मिलता है। यह पुराण का तृतीयांश कहा गया है। सामान्य रूप में यह तीसरा खंड, क्योंकि आचार खंड स्वरूप पूर्वार्ध के बाद उत्तर खंड है जिसको प्रेतकल्प कहा गया है, और तृतीय खंड को ब्रह्मखंड कहा गया है। इसमें उनतीस अध्यायों, प्रत्येक अध्याय के अंत में पुष्पिकाओं में तृतीयांश संज्ञा स्मरणीय है। ब्रह्मखंड मूल मूलतः वैष्णव भक्ति परक एवं पांचरात्र परंपरा के नैकट्य के लिए है। तो वैष्णव भक्ति और पांचरात्र परंपरा के आधार पर है। और फिर आगे जो ये लेख है इसमें विभिन्न अध्यायों में क्या कौन कौन से विषय पे चर्चा की गई है उसके बारे में संक्षेप में यहाँ समरी भी दिया गया है। तो कुल जो है पृष्ठ संख्या यह एक हज़ार बारह पे इस ब्रह्मकांड के समरी के साथ ये पुस्तक समाप्त हो जाती है। जो अगला हम अगला जो पुराण पे चर्चा करेंगे अगले रविवार को जिस पुस्तक पे, उसमें तीनों खंड हैं, तो हम वो भी देख लेंगे। बाकी इसमें प्रिंटिंग का तो कोई इशू नहीं था, लेकिन आप देख सकते हैं लास्ट के बहुत सारे पृष्ठ एक दूसरे से ऊपर से ऐसे चिपके हुए थे, तो उनको काटना पड़ गया, फाड़ना पड़ गया, मगर कोई ऐसा मेजर इशू नहीं है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।